Hello friends, welcome to crazy GK trick daily current affair session में आप सभी का मैं स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम 1 और 2 मई 2022 के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स को आपके लिए डिस्कस करने वाले हैं। ये करंट अफेयर भारत के किसी भी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है, तो पूरे सेशन को बहुत ध्यान से सुनिएगा। एक महत्वपूर्ण सूचना मैं आपको दे दूं, कभी-कभी हमारा Daily Current Affairs का वीडियो लेट हो जाता है। दोस्तों, अर्जेंट वर्क की वजह से लेट होता है, वरना हमारा पूरा प्रयास होता है कि Daily Current Affairs का वीडियो मैं आपको सबसे पहले पहुंचा सकूं। आप सभी थोड़ा मैनेज करके चलें। चलिए फ्रेंड्स, आज का सबसे पहला इंपॉर्टेंट करंट अफेयर आपके सामने रहा। देश के 29वें सेना अध्यक्ष के रूप में हाल ही में किसने पदभार को ग्रहण किया है? Who has taken over as the 29th army chief of the country? तो मैंने आपको पढ़ाया भी था और मैं आपको बता दूं, इन्होंने पदभार को ग्रहण कर लिया है। इनका नाम है मनोज पांडे। किनका स्थान लेंगे? मनोज मुकुंद नरवणे जी का स्थान लेंगे। मनोज मुकुंद नरवणे भारत के सीडीएस बनने वाले हैं, ऐसी खबरें हैं, अभी एक डिक्लेयर नहीं हुए। मनोज पांडे जी ने 30 अप्रैल 2022 को नए आर्मी चीफ का चार्ज ले लिया है। 30 अप्रैल को एम एम नरवणे रिटायर हो रहे हैं। ध्यान देने वाली बात यह है कि मनोज मुकुंद नरवणे भारत के 28वें सेना अध्यक्ष हैं। मनोज पांडे जी इस पद पर पहुंचने वाले, आपसे पूछा जा सकता है, सबसे पहले इंजीनियर हैं। देखिए फ्रेंड्स, भारतीय सेना के corps of engineers the Bombay Sappers में 1982 में पांडे जी कमीशन हुए थे। इसके अलावा इन्होंने इंपॉर्टेंट ऑपरेशंस को भी संभाला है। इन्होंने बहुत सारे आतंकी गतिविधियों को भी नष्ट किया है। सिक्किम और लद्दाख बॉर्डर पर ऑपरेशन का इन्होंने लीडरशिप भी किया है। मनोज पांडे चीन से सटे ईस्टर्न कमांड में कमांडर के पद पर एक कार्य कर चुके हैं। इसके अलावा अंडमान निकोबार थिएटर कमांड में बतौर कमांडर के रूप में भी कार्य कर चुके हैं। एक इंपॉर्टेंट बात, मनोज पांडे जी को परम विशिष्ट सेवा मेडल से भी सम्मानित किया जा चुका है। यहाँ पे मैं आपको बता देता हूं इंडियन नेवी चीफ कौन है। तो इंडियन नेवी चीफ है आर हरि कुमार। कौन है? आर हरि कुमार, लिख लीजिए, इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा हम डिस्कस करेंगे इंडियन एयर फोर्स चीफ, तो ये हैं वी आर चौधरी, विवेक राम चौधरी। देखिए friends, second important current affair आपके सामने रहा। हाल ही में थल सेना का उप प्रमुख किसे नियुक्त किया गया है? Who has been appointed as the deputy chief of the army staff? दोस्तों, अभी मैंने आपको चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ पढ़ाया, अब मैं आपको deputy chief of army staff पढ़ा रहा हूं। तो इनका नाम है बी एस राजू। देखिए, एक छोटी सी ट्रिक मैं आपको बता देता हूं जिससे आप इस नाम को याद रख पाएंगे। दोस्तों, मेरा नाम राजा है और आप मुझे राजू बना दें। आप ऐसे याद रखिए कि Raja Sir जो हैं भारतीय थल सेना के उप प्रमुख बनाए गए हैं, तो एग्जाम में आपको याद रहेगा। ऐसी छोटी छोटी ट्रिक्स बनाते चलिए ताकि आपको एग्जाम में भूले ना किसी भी व्यक्तियों का नाम, क्योंकि ये काफी कंफ्यूजिंग हो जाता है।
तो देखिए बी एस राजू का पूरा नाम जान लेते हैं। तो इनका पूरा नाम है बग्गावल्ली सोमशेखर राजू। ये एक मई को, कब? एक मई 2022 को vice chief of army staff का पद संभालेंगे। देखिए मैंने जैसा कि आपको बताया कि उप सेना प्रमुख थे पहले मनोज पांडे, जो अब भारतीय थल सेना के प्रमुख बनाए गए हैं। अब आइए जान लेते हैं दोस्तों बी एस राजू जी के बारे में। बी एस राजू जो है ये हेलीकॉप्टर पायलट हैं, ठीक है। बी एस राजू ये सैनिक स्कूल कहां पर? बीजापुर कर्नाटक और नेशनल डिफेंस एकेडमी के स्टूडेंट रह चुके हैं। दोस्तों इन्होंने सेना में कब एंट्री की? 15 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी 1984 को, और श्रीनगर स्थित 15 कोर का इन्होंने लीडरशिप भी किया है। इसके अलावा जम्मू कश्मीर में एक इंपॉर्टेंट ऑपरेशन, इसका नाम है ऑपरेशन पराक्रम, के दौरान अपनी बटालियन का इन्होंने कमान भी संभाला था। देखिए थर्ड इंपॉर्टेंट करंट अफेयर आपके सामने रहा। हाल ही में महाराष्ट्र और गुजरात का स्थापना दिवस कब मनाया गया? When is the foundation day of Maharashtra and Gujarat celebrated? तो देखिए फ्रेंड्स, हर साल ही मनाया जाता है 1 मई को। कब मनाया जाता है? 1 मई को। महाराष्ट्र और गुजरात राज्य 1960, 1960 में अलग हुए थे। कब हुए थे? 1960 में अलग अलग राज्य के रूप में इनका अस्तित्व आया था। देखिए पहले ये जो दोनों राज्य थे महाराष्ट्र और गुजरात, ये बंबई प्रांत का हिस्सा थे। दोस्तों मैं आपको बता देता हूं, भाषा के आधार पर पहले राज्य का जो पुनर्गठन किया गया वो था 1953 में आंध्र प्रदेश का, ठीक है। दोस्तों इसके बाद फजल अली कमेटी की अनुशंसा पर 14 राज्य और 6 केंद्र शासित प्रदेश का गठन किया गया। फजल अली कमेटी में 3 सदस्य थे। दोस्तों फजल अली कमेटी का गठन कब किया गया था? 1953 में, और फजल अली ने अपनी रिपोर्ट 1955 में पेश की, जिसके तहत 1956 में 14 राज्य और 6 केंद्र शासित प्रदेश का गठन हुआ। फिर बाद में धीरे-धीरे भाषा के आधार पर राज्यों का गठन किया जाने लगा। महाराष्ट्र राज्य का मराठी भाषा के आधार पर इसका गठन किया गया और गुजरात राज्य का जो गठन है गुजराती भाषा के आधार पर गुजरात राज्य का गठन किया गया। कब किया गया? 1960 में। गुजरात भारतीय संघ का कौन सा राज्य बना? पंद्रहवां, फिफ्टींथ स्टेट बना। चलिए friends, fourth important current affairs की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, माइग्रेशन ट्रैकिंग सिस्टम एप्लीकेशन इसे किसने डेवलप किया है और ये पहला राज्य कौन बन गया है? तो दोस्तों ये पहला राज्य है महाराष्ट्र। क्या नाम है इसका? महाराष्ट्र। इसके तहत क्या किया जा रहा है दोस्तों? माइग्रेशन ट्रैकिंग सिस्टम में प्रवासी श्रमिकों की आवाजाही को ट्रैक किया जाएगा और वेबसाइट आधारित migration tracking system application develop किया जा रहा है। इसका मेन मकसद क्या है? इसका मेन मकसद ये है कि जो प्रवासी श्रमिक हैं, उनके जो बच्चे हैं, उन सभी के लिए ऐसी स्कीम्स डेवलप करना ताकि उनके बच्चों का संपूर्ण विकास हो सके। एकीकृत बाल विकास सेवा की निरंतरता को सुनिश्चित करने के लिए इस एप्लीकेशन को डेवलप किया गया है। किसके द्वारा? महाराष्ट्र के women and child development department के द्वारा।
महाराष्ट्र की बात आ रही तो महाराष्ट्र के वर्तमान मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे हैं। कौन है? उद्धव ठाकरे जी हैं। देखिए friends, next important current affair आपके सामने रहा। अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस कब मनाया गया? When was international labour day celebrated? तो इंटरनेशनल लेबर डे हर साल एक मई को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? एक मई को मनाया जाता है। ये क्यों मनाया जाता है? आप सभी को पता है कि समाज के निर्माण में, सोसाइटी के कंस्ट्रक्शन में सबसे बड़ा अहम योगदान किसका होता है? श्रमिकों का होता है। श्रमिक हर जगह हमारे समाज का निर्माण करते हैं, तो उनकी याद में इनके महत्व के बारे में लोगों को जागरूक किया जाता है, इसलिए मनाया जाता है। दोस्तों, मजदूरों के लिए नीतियां बनाना, मजदूरों के संरक्षण के लिए कार्य करना, मजदूरों के बारे में जो ध्यान रखने वाली संस्थान है वो है अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन। इसका हेडक्वार्टर जिनेवा में है और इसकी स्थापना कब हुई है? 1919 में, 1919 में। दोस्तों, ये मजदूरों के डेवलपमेंट के लिए स्टैंडर्ड्स को सेट करता है, मानकों को स्थापित करता है, ताकि यहाँ पर लेबरों का डेवलपमेंट हो सके, विकास हो सके। अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस के इतिहास के बारे में भी चर्चा कर लेते हैं। 19वीं शताब्दी में अमेरिका के ऐतिहासिक श्रमिक संघ आंदोलन में श्रमिक दिवस की मान्यता प्रदान की गई। अमेरिका और कनाडा में श्रमिक दिवस हर साल सितंबर महीने के पहले सोमवार को मनाया जाता है। ट्रेड यूनियनों के एक अंतर्राष्ट्रीय महासंघ ने शिकागो में हुई हे मार्केट घटना को याद करते हुए हर साल 1 मई को श्रमिक दिवस मनाने की शुरुआत की। देखिए friends, next important current affair आपके सामने रहा। स्वदेशी नेविगेशन सिस्टम, क्या नाम है इसका? गगन नाम है। गगन की इस्तेमाल करने वाली पहली एयरलाइन कंपनी कौन बन गई है? तो दोस्तों, इस कंपनी का नाम है इंडिगो। इसका क्या नाम है? इंडिगो। इंडिगो 27 अप्रैल, कब? 27 अप्रैल 2022 को स्वदेशी नेविगेशन सिस्टम से एयरक्राफ्ट को लैंड कराने वाली देश की पहली एयरलाइन बन गई है। दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको गगन के बारे में बताऊंगा। सबसे पहले गगन का फुल फॉर्म जान लीजिए। गगन का फुल फॉर्म है GPS aided geo augmented navigation. दोस्तों, इसे किसने मिलकर डेवलप किया है? गगन को एयरपोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया और इसरो ने, दोनों ने मिलकर के डेवलप किया है। गगन के क्या फायदे हैं? भारत के नागरिक उड्डयन क्षेत्र में गगन हवाई क्षेत्र का आधुनिकीकरण करेगा, उड़ान में देरी को कम करेगा और ईंधन की भी बचत करेगा। इसके अलावा फ्लाइट सिक्योरिटी में भी सुधार करेगा। देखिए, अगला महत्वपूर्ण करंट अफेयर आपके सामने रहा। सलीम घोष कौन थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है? Who was Salim Ghosh who was passed away recently? तो दोस्तों, ये कौन थे? ये एक्टर थे, ये अभिनेता थे जिनका हाल ही में निधन हुआ है। फिल्म और टीवी अभिनेता सलीम घोष का दिल का दौरा पड़ने से मुंबई में निधन हो गया है। दोस्तों, इन्होंने जो करियर की शुरुआत है कहां से की है?
1978 में फिल्म स्वर्ग नरक से अपने अभिनय की इन्होंने शुरुआत की। इसके अलावा श्याम बेनेगल की टीवी सीरीज भारत एक खोज में राम, कृष्ण और टीपू सुल्तान की इन्होंने रोल निभाई, भूमिका निभाई। देखिए friends, eighth important current affair आपके सामने रहा। हाल ही में केंद्र सरकार ने नक्सल प्रभावित क्षेत्रों के 2G mobile स्थल को 2426 करोड़ रुपए की लागत से किस नेटवर्क में अपग्रेड करने को मंजूरी प्रदान की है? तो दोस्तों 2G से इस नेटवर्क को किसमें अपग्रेड कर दिया जाएगा? 4G में। दोस्तों इसे किसने मंजूरी दी है? तो केंद्रीय मंत्री, क्या नाम है इनका? अनुराग ठाकुर। देखिए अनुराग ठाकुर जी के पास कौन-कौन सा मंत्रालय है? पहला इनके पास खेल मंत्रालय है, मैं आपको बता दूं, और इसके अलावा दूसरा मंत्रालय है केंद्रीय सूचना और प्रसारण मंत्रालय। तो दो मंत्रालय इनके पास है। इन्होंने बताया है लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म नक्सल प्रभावित एरिया में universal service obligation fund project को मंजूरी दी गई है। इसमें 2G को क्या कर दिया जाएगा? 4G में अपग्रेड कर दिया जाएगा। यह कार्य किसकी हेल्प से किया जा रहा है? बीएसएनएल, भारत संचार निगम लिमिटेड से। देखिए भारत संचार निगम लिमिटेड की स्थापना 2000, 2000 में की गई। इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? न्यू दिल्ली। दोस्तों आज के नॉलेज के तड़के में, नॉलेज फैक्ट्री में मैं आपसे डिस्कस करूंगा विश्व के प्रमुख ज्वालामुखी यानी वोल्केनोस को। तो सबसे पहले है माउंट कोटोपैक्सी, ये एक्टिव ज्वालामुखी है, कहां पर है? इक्वेडोर में है। दूसरा है माउंट एटना, ये भी एक्टिव ज्वालामुखी है, कहां पर है ये? इटली में है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स माउंट फ्यूजियामा, ये भी एक्टिव वोल्केनो है, कहां पर है ये? जापान में है। नेक्स्ट बात करेंगे एल्बुर्स की, ये कहां पर है दोस्तों? जॉर्जिया में। देखिए नेक्स्ट है बैरन द्वीप का ज्वालामुखी, भारत का एकमात्र ज्वालामुखी बैरन द्वीप का ज्वालामुखी है, जो कि एक एक्टिव ज्वालामुखी है और ये अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स मेयाना, मेयाना कहां पर है? फिलीपींस में है। अगला है फ्रेंड्स पोपा, ये एक डॉर्मेंट शांत ज्वालामुखी है, ये कहां पर है? म्यांमार में। देखिए सबसे आखिरी ज्वालामुखी है को, ये एक शांत ज्वालामुखी है, ये किस देश में? ईरान में। अमित शाह अनी भजापची वच्चल, इस पुस्तक का विमोचन हाल ही में किसने किया है? तो देखिए महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस जी ने किया है। दोस्तों ये जो पुस्तक है किसके द्वारा लिखी गई है मूल रूप से? तो ये लिखी गई है अनी बॉन गांगुली, डॉक्टर अनी बॉन गांगुली और शिवानंद द्विवेदी जी के द्वारा। दोस्तों इस बुक को मराठी में ट्रांसलेट किसने किया है? डॉक्टर ज्योत्सना कोल्हाटकर ने किया है। दोस्तों इस बुक में क्या बताया गया है? इस पुस्तक में बताया गया है अमित शाह की जीवन यात्रा और भाजपा के निर्माण में उनके योगदान के बारे में बताया गया है। दोस्तों मैं आपको बता दूं, अमित शाह 2014 से लेकर 2020 तक भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष के रूप में कार्य कर चुके हैं।
ये सबसे कम उम्र के पूर्णकालिक गृह मंत्री हैं। वर्तमान गृह मंत्री भी हैं और सहकारिता मंत्रालय भी इनके पास है। इनके पास दो मंत्रालय हैं। दोस्तों, यहाँ पे भारतीय जनता पार्टी की बात आ रही है तो भारतीय जनता पार्टी की स्थापना 1980 में 1980 में हुई थी। दोस्तों, आज का आखिरी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर आपके सामने रहा। हाल ही में किस राज्य सरकार ने अपनी तरह की पहली जीन बैंक परियोजना को मंजूरी प्रदान की है? तो हाल ही में फैसला किया है महाराष्ट्र राज्य ने। किसने? महाराष्ट्र राज्य ने। आखिर इसके पीछे उद्देश्य क्या है? तो इसके पीछे उद्देश्य है राज्य में अनुवांशिक संसाधन, जो हमारी जेनेटिक रिसोर्सेस हैं, उसका संरक्षण करना, ताकि उसे भविष्य में इस्तेमाल किया जा सके। इस उद्देश्य से जीन बैंक पहल को मंजूरी प्रदान की गई है। इसमें एक सौ बहत्तर करोड़ रुपए से अधिक की लागत आएगी। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जिन शब्द की बात आ रही है तो जिन मैं आपको बता देता हूं क्या है। ये जो एक जीव से दूसरे जीव में जो कैरेक्टर ट्रांसफर होते हैं, जो इंफॉर्मेशन ट्रांसफर होती है, वो जिन कहलाते हैं। ये एक सेल से दूसरे सेल में भी ट्रांसफर होते हैं जब कोशिका का विभाजन, सेल का डिवीजन होता है। महाराष्ट्र जीन बैंक परियोजना के लिए क्या करेगी? इसका जो कार्य है कौन करेगा? वन विभाग करेगा। और इस परियोजना के लिए प्रधान मुख्य वन संरक्षक की अध्यक्षता में विशेष इकाई की स्थापना भी की जाएगी। दोस्तों, हमारी नेक्स्ट नॉलेज की फैक्ट्री में, नॉलेज के तड़के में मैं आपको बताने वाला हूं भारत की प्रथम महिलाओं के बारे में। तो देखिए, पहला प्रश्न है, भारत की सबसे कम उम्र की महिला पायलट आयशा अजीज बनी है। एशियाई खेलों में गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली भारतीय पहलवान, तो पहली भारतीय महिला पहलवान है विनेश फोगाट। ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाली पहली भारतीय तलवारबाज भवानी देवी हैं। ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाली सबसे कम उम्र की महिला पहलवान कौन है? महिला पहलवान सोनम मलिक, 18 वर्ष की उम्र में इन्होंने क्वालिफाई किया। माउंट अन्नपूर्णा को फतेह करने वाली पहली भारतीय महिला प्रियंका मोहिते जी हैं। नेस्कॉम की चेयरपर्सन नियुक्त होने वाली पहली महिला रेखा मेनन जी हैं। देश के प्रथम महिला उड़ान परीक्षण इंजीनियर कौन बने हैं? आश्रिता वी ओलेटी। दोस्तों, अब बारी है करंट अफेयर्स की रसमलाई, यानी 2021 के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स को मैं आपके लिए डिस्कस करूंगा। तो पहला प्रश्न है, हाल ही में भारत ने किस मिसाइल का सफल परीक्षण किया? अग्नि पी का। वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप के फाइनल में पहुंचने वाली पहली भारतीय पुरुष खिलाड़ी कौन बने हैं? Kidambi Srikanth. Raj Kapoor the master at work, इस पुस्तक के लेखक कौन है? राहुल रवेल। किस सरकार ने 10 साल पुराने सभी डीजल वाहनों का रजिस्ट्रेशन रद्द करने की हाल ही में घोषणा की है? तो यह फैसला दिल्ली सरकार ने किया है। कहां पे अखिल भारतीय महापौरों के सम्मेलन का उद्घाटन और संबोधन पीएम मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से किया? कहां पर? बनारस, वाराणसी में। देखिए फ्रेंड्स, अब हम 30 अप्रैल के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स का रिवीजन कर लेते हैं। तो पहला प्रश्न है, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के द्वारा अध्यक्ष कौन बने हैं? तो इनका नाम है विजय सांपला।
हाल ही में भारत और किस देश के राजनयिक संबंधों के 70 साल पूरे हो गए हैं? तो हाल ही में भारत और जापान देश के 70 साल पूरे हो गए हैं राजनयिक संबंधों के। भारतीय नौसेना द्वारा किस मिसाइल के एंटी टैंक संस्करण का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया? तो देखिए इसका नाम है ब्रह्मोस। पीएम जन आरोग्य योजना के तहत 100 परसेंट परिवारों को शामिल करने वाला देश का पहला जिला कौन बन गया है? तो इसका नाम है सांबा। देखिए नेक्स्ट है एल्वेरा ब्रिटो, इक्यासी साल की उम्र में इनका निधन हो गया। इनका संबंध किस खेल से है? तो इनका संबंध हॉकी से है। 2022-23 के लिए नेस्कॉम के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? इंपॉर्टेंट है, मैंने आपको पढ़ाया था, कृष्णन रामानुजम। अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस कब मनाया गया? हर साल 29 अप्रैल को। वैक्यूम आधारित सीवर सिस्टम लगाने वाला पहला शहर कौन बना है? तो इस पहले शहर का नाम है Agra. Ninth important revision question ये रहा, किस देश ने पोलैंड और बुल्गारिया को रूबल में भुगतान करने में विफलता के कारण गैस की सप्लाई को रोक दिया है? तो हाल ही में फैसला रूस ने किया है। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस देश में नए राजनयिक मिशन के उद्घाटन को मंजूरी प्रदान की है? तो देखिए इसका नाम है लिथुआनिया। देखिए फ्रेंड्स, अब मैं आपसे क्वेश्चन करूंगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स पे देना है। क्वेश्चन ये रहा, जापान के वर्तमान प्रधानमंत्री कौन है? इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स पे देना है। तो दोस्तों ये थे 30 अप्रैल के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स का रिवीजन। हमने डेली करंट अफेयर में 1 और 2 मई के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स को भी पढ़ लिया है। आशा करता हूं कि आपको सेशन पसंद आया होगा। फॉलो कीजिए क्रेजी जीके ट्रिक को डिफरेंट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों आज का जो सेशन है थोड़ा लेट हुआ है, इसके लिए मैं आपसे माफी चाहता हूं क्योंकि कुछ आवश्यक कार्य होते हैं उसे पूरा करना होता है। आप भी हमें सहयोग देते रहें ताकि हम इसी प्रकार से अमेजिंग लेक्चर आपके लिए लाते रहें। फॉलो कीजिए क्रेजी जीके ट्रिक को डिफरेंट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। Keep liking, keep sharing your channel crazy GK trick and don't forget to subscribe and press the bell icon button. Thank you friends.